कि पाकस्तान ने अटाइक किया है उनकी सला लेके इतना का मोदी जी का मिशन है कब में एक किसम के चुप जोड़के चलेगे उनको कोई पूछ ता उसमें क्या है जो प्रजेक्ट हमारे प्राइवेट प्लेयर देंगे कि मोदी जी को कब अनाए खर्चा हो बढ़ जाता था और अभी ली खर्ण करूंगा इसको क्या सब्सक्राइब करें आप सब्सक्राइब और जिसान नुक्सान होंगा आए आसे जुरूर प्यासे मेरे बढ़े हैं मित इत्थे पठे देर तो पठे देओं और जिस प्रकार दे जाड़े पर पोस्ट न शेलर न अपनी गंद्र खगर देहें इस देजे साथसाल दा प्रोशिसरे किनें न किस प्रकार कम टेता है और ज्योच जोईना प्लाणि ने था कि आने टाइन चेंदों की कुछ इंक्रिमेंट को इसे पे शोड़ाइव क्राइब ने सब्सक्राइब पहले में आज जिड़ा हास कर मुख्या देने हैं सब्सक्राइब पूजनिये मार्क दशक आदनी आट्रजी दा जन देने कि अधिक शच्च नमन करने हैं कि करना कुछ आशीयों दिया कि निविस्तार चुन दिया ना कि सनुत्य आंचनी होता है इस किसान उस्टेडी करने पोग चार करने पोग खास कर बुद्धी दी विवर भी जड़ा है और शारी था मात्री शक्ति एडिया दिया कि केवत मातर सुनने ना बाच है कि सुनना का साड़ा अधेश नहीं है और सुनने ना बाच पड़ी हैं चीजा देए यांगन आसे पेपर वर्त करक्या के पर जेनकर लिया उसी स्टड़ी का चाहिए के के चीजा को और करती है गुड गोवर्णन समारे अंदर पहले से ही थ कि शांती मंत्र हम बोलते हैं शांती मंत्र क्या है वह कोई ऐसा थोड़ी है कि वहां कोई संस्क्रित में लिखा गया कोई पता नहीं क्या है आप आशांती शगयो शांती वनस्पति विष्टु देवा शांती अले भया गुड गोवर्णनस को हमारे अंदर रहें उसके उधायन के भी मोदेशी दे रहे है इसलिए घुड गोवर्णनस को नई चीज नहीं है हमारे लिए लेकिन बीच का चालखंड जो गुजरा रहे जिसमें हम गुलांब रहे उस कालगगन में ये परिकर्पना समाप्त होगी है लेकिन वाजबाई जी ऐसे आदमी थे ऐसे देश के नेता थे जो उन्होंने इसको फिर से शुरू किया उन्होंने इसको फिर से प्रालम्ब करवा है वाजबाई जी कोई सादार्म आदमी नहीं कि 1924 में उनका जन्म हुआ आज के दिन 25 दिसंबर के और 16 अगस्त 2018 की को उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया कि 1924 में जन्में पड़ाई करने के बाद में पॉलिटिकल सैंस करने के बाद में बहुत छोटी उपल में बतालीस में जब फूइट इंडिया मोवमेंट चली थी उस समय वह तेइस दिन के लिए वह उनका बाई जेल में चला जेल से चूटते ही उन्होंने बारतिय जन्रसंग में बारतिय जन्रसंग के बारतिय जन्रसंग में जॉइन हो गए शांप्रशा दूकल जी के अकटल भी आई वाज भाई जी दस बार मेंबर पार्लेमेंट रहे हैं दस बार आज बारतिय जन्ता पाटी की ओर से कुठवा में बारतिय जन्ता पार्टी के प्रपोश्टों ने और बारतिय जन्ता पार्टी ने कुठवा के इस कार्यले में आज अटल वाजपाई जी का जनम दिन अटल वाजपाई जी आज के दिन 1924 में उनका जनम हुआ और 16 अगस्थ 2018 को उन्होंने अपना शरीर चोड़ दिया स्टेक के रूप में मनाते हैं इसलिए आज यहां हमने अटल प्यारी वाजपाई जी ने जो गुड गौवर्ननस के नाम पर जो उन्होंने अनेक स्कीमें अंतियोधय गरीब आदमी तक पोंचने का जो उन्होंने एक रास्ता मारक खोला था जिसमें सर्वशिक्षा अभ्यान जिसमें सड़क योजना प्रदानमंद्री सड़क योजना जिसमें हेल्थ मिशन हेल्थ रूलर मिशन जिसमें 1998 में उन्होंने न्यूकलेट टेस्ट करवाया था ऐसे सारे चीजें और विशेशकर कश्मीर के लिए जो उन्होंने पहल की है जिसमें इंसानियत जमूरियत और कश्मिरियत का नारा उन्होंने दिया उन्होंने ये कहा था कि हम दोस्तों बदल सकते हैं लेकिन पडोसी नहीं बदल सकते हैं इस प्रकार का जो अटल बहरी वाजबाई जी का जीवन था आज यहां हमने अपने कारिकरताओं के बीच में रखा है और वर्तमान में जो बहुत अच्छी स्कीम्स प्रदान मंत्री जी के हमारे वर्तमान प्रदान मंत्री जी के माध्यम से शुरू हुई है वो गती शक्ति है वो वन ग्रेड़ वन अर्थ वन सन और डिजिटल इंडिया उसके भी बात चीद आज हमने यहां अपने कारिकरताओं के बीच में जो की है और 31 तारीक तक एसोसेटिन मेंबर्स को कहा है कि वो अपनी बात बता है लेकिन लेकिन फिर उसके बाद अलोकेशन आप सीट्स होगी उस समय देखेंगे जो होगा वो करें अभी थोड़ा आंसड़ा जो है वो कम नजरा आता है अभी इसमें हम कुछ नहीं कहना चाहें अभी जो है वो बहुत अच्छा है आज कुठुवा बीजेबी की कारेले में सुशाशन दिफ़स मनाया गया जिसमें हमारे मुख्य आती थी शरी अशोग कोल साब थे यह सुशाशन दिफ़स एक तिहार के रूम में मनाया जाता है इस दिन अटल बिहारी बाजपई जिनका जनम दिन है उनके जनम दिन को एक सुशाशन के रूप में याद किया जाता है शासन तो हमें अंग्रेज सिखा गए थे लेकिन सुशासन जो हमें सिखाया वो अटल बिहारी बाजपई ने सिखाया बहुत ही सरकारें पहले आई जब 97 में पहली बार जब अधान मंत्री बने हमारे अटल बहरी बाजपई तब से उनों ने ये लोगों के मन में बिठाया कि ये सरकारें जो होती है जनता के लिए होती है जनता की होती है और जनता को समर्पित होती है तो सुशाशन का यही मतलब है कि किसी के ओपर कोई जबरदसी कोई चीज इंप्लिमेटिशन नहीं क अपनी जब फस्ट टाइम जो परदान मत्री बने थे तो उस वक्त उनों नहीं शुरू करवाया था जब हमारे प्राइमिस्टर मुदी साब जब हमारे प्राइमिस्टर बने 2014 में तो उनोंने चार दिसंबर को ये अनौस किया था कि अटल बिहारी बाजपई जी का जो जर्म दिन है वो सुषासन के रूप में हर बार 25 दिसंबर को हर जिला करयाले में मनाया जाएगा आज उसी लक्ष में आई यहां अबारतिय जनता पार्टी के आफिस में यहां के हमारे परदान यहां के जिला देख्ष श्री गुपाल महाजन जी और यहां पर मुख्याती थी हमारे आए हुए श्री अशोग कॉल जी जो हमारे संगठन मंत्री है बड़ा अच्छा यहां प्रोग्राम रहा हजारों की तदाद में लोग यहां कठे हुए और सब ने मिलके आज बड़ा खुशी से यह तिहार मनाया और हम चाहते हैं कि इसी तरह से हर साल और बड़ी उपलब्दियां यहां पर गिनाई गई किस तरह से भारती जनता का जो हमाला मुख्याले है जिला कठुवा का यहां पर एक भावे कारिक्रम का आयोजन किया गया जिसमें आदर निये हमारे पूरव प्रधान बंतरी अटलबेरी बाजबाज जी को जो जनम दिवस था उसको मनाते हुए हम लोगों ने जो सुशासन दिवस पर पार्टी की जिला का जो हमारे जबसे करह दो एक ब्रदेश के आदंगे श्मशेश सिंग मना जी जो हमरे पूरव में राजे साथ हमें लेंबर रहे हैं सबी भारती जिंता पार्टी जिला कट्वा के कारेकरतों ने तेक भबे कारेकरम आज मैं कहूंगा उनकी विदोलत आज यहां पर हुआ और आप आप ने देखा जबसे यह डिलिमिटेशन कमिशन की और से जो स्टी समाज को जो नो सीटों का प्रावधान जो प्रपोसल जो है वो सरकारों इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया को बेजा गया है उन लोगों ने आज यहां पर डोल नगारे बजा कर और मैं कहूंगा कि हमारे आदनी संगटन महामत्री जी उन्होंने भी कही ना कहीं उनकी जो खुशी है उन्हों देखी है और उस खुशी का इजहार करते उ मोदी जी ने उसको आगे बढाया और जिस प्रकार स्वामी विवेकानन जी ने कहा था कि एक समय आएगा कि हमारा जो देश है विशब गुरू बनेगा और मोदी जी इस दिशा की और मैं कहूंगा एक बहुत ही बढ़िया प्यास करें और भारती जिंता पार्टी का एक है क कारे करता जिस प्रकार से पार्टी का दिशान देश उसको मिलता है पूरी महनत और लगन के साथ उसकार करता आज आपने वैसा देखा एक बार फिर से इस बहुत ही बड़े दिन पर सुशासन दिवस्तर में आपको बहुत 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 बड़ा देन है हमारे लिए जमू क कुश्मीर की असम्बली और सारी प्लिटिकल जो जर्बेशन दी जो नो सीटें दी हम और हमारी ब्राद्री और पूरी जमू कुश्मीर की अभाम इसके लिए एक हमारे लिए एक एद्गा दिन है हमारी कौम हम कदीर जिंदगी में मुदी आधार बिजे पिकी तंजीम या जो जमात है जो अर्मिदर राना के जेरे निगरानी niewें हैं कोल साथ हैं हैं कभी भी इनका भूल ने सकते हमारे गुजर बख्रवाल जो नो सीटें जमुजर बख्रवाल डिये हैं हमारे आने बाला टाइम जो होगा जो गुजर बकरवाल का ही चीम मिनिस्टर बनेगा और जो मोदी साहब की देड़ है जो मैंने आजा आपके मैदम से आपके चैनल से क्योंकि आप गरीबों का मस्कीनों का और शेडूर कास्ट जितने भी हर गरीब अब हम चाहे हिंदू मुस हमें उनका बेलकम किया और उनका शुक्रिया दिया अदा किया गुजर बकरवाल ने क्योंके जो नौ सिटें दी हैं इनकी बदोड़त इन्होंने ही पूरी फ्रिस्ट बेजी और उन्होंने सेलेक्शन किया और हमारे जितने भी जो हमारे लीडरान है उन्होंने आजे हमारे हाजी सुर्मी दीन साहब ने है जितनी भी पारी कौम आई है आज हमने ने शुक्रिया किया मैं ज्यादा नहीं कहता हुआ यही कहूंगा कि मोदी साहब जिन्दाबाद जैहन जैवर